Hello बच्चों, कैसे हैं सभी? गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, कैसे हैं सभी लोग भाई? चलिए क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। आज आपका इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर है, sexual reproduction in flowering plant. तो उम्मीद करते हैं चैप्टर आज आपका अच्छे से ख़त्म हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। बहुत आराम से हम लोगों ने किया, एक एक टॉपिक को किया, राइट। तो बच्चों हमारा मिशन है यूट्यूब पे अब पढ़ने का अधिकार सबको और डॉक्टर बनने का भी अधिकार सबको सबको। अब आपको एक पता होगा कि मॉर्निंग में भी एक सेशन स्टार्ट हो चुका है, जिसमें आपके इन्हीं सब पॉइंट्स को हमारी एक बुकलेट बनी है जिसका नाम है क्विक रिवीजन बुकलेट। बहुत तेज़ी से अगर आपको रिवाइज करना है, जैसे आपने पढ़ लिया है, अब आपको रिवाइज करना है तो उन वीडियो के जरिए आप रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा है, बेनिफिशियल है आपके लिए, हर तरह से तैयारी की जा रही है। कल इसी जो हमारा आज कंप्लीट होगा चैप्टर, कल इसका PYQ कराया जाएगा, ठीक है। और फिर इसके बाद स्टार्ट हो जाएगा आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन। मॉर्निंग में 10 बजे बेटा। तो कल हम लोगों ने एम्ब्रियो पढ़ा था, तो एम्ब्रियो में मैंने बताया था एम्ब्रियो में स्टेप आपको इन्वॉल्व होने चाहिए, चाहे डाइकॉट एम्ब्रियो की बात करें चाहे मोनोकॉट एम्ब्रियो की। इनिशियल जो डेवलपमेंट के स्टेज होते हैं वो दोनों में सेम होते हैं। सीक्वेंस आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले बनेगा प्रो एम्ब्रियो, जाइगोट से बनेगा जो प्रो एम्ब्रियो, फिर ग्लोब्यूलर शेप्ड, फिर उसके बाद हार्ट शेप्ड, फिर उसके बाद मैच्योर एम्ब्रियो। तो ये सीक्वेंस आपको इंपॉर्टेंट था, चाहे मैं मोनोकॉट की बात करूं चाहे डाइकॉट की, दोनों में आपका जो इनिशियल स्टेज होगा वो सेम होगा। The zygote give rise to the पहले प्रो एम्ब्रियो, सब्सिक्वेंटली उसके बाद globular, heart shaped and mature. Short form बताया था आपको PGHM, याद आ रहा आपको, ठीक है ना। चलिए अब बेटा मैंने आपको बोला था ओवरी अब फर्टिलाइजेशन के बाद बदल जाएगी फ्रूट में, ओवरी की वाल बदल गई फ्रूट वाल में, और अंदर जो ओव्यूल था अब सीड कहलाएगा। फर्टिलाइजेशन के बाद आपने पहले ओव्यूल पढ़ा था मेगास्पोरेंजियम, जिसमें आउटर इंटेगुमेंट और इनर इंटेगुमेंट, अंदर मास ऑफ सेल था जिसका नाम था न्यूसलस। न्यूसलस की ही एक सेल डेवलप करके बनाती थी female gametophyte embryo sac. Embryo sac 7 celled 8 nucleate था, चलाजन एंड पे 3 एंटीपोडल, माइक्रोपाइलर एंड पे एग एपरेटस था और बीच में था लार्ज सेंट्रल सेल। अब जब फर्टिलाइजेशन हुआ एंटीपोडल डिजनरेट हो जाएगा, सिनर्जिड डिजनरेट हो जाएगा, एग मेल गैमेट से फर्टिलाइज करके जाइगोट और फ्यूचर में एम्ब्रियो बनाएगा। और जो लार्ज सेंट्रल सेल था उसके दो पोलर न्यूक्लियाई फ्यूज कर जाते हैं मेल गैमेट से, ट्रिपल फ्यूजन कहलाता है और बनता है आपका जो न्यूक्लियस बना उसका नाम होगा प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस।
और जो सेल लार्ज सेंट्रल सेल था पहले कहलाएगी प्राइमरी इंडोस्पर्म सेल और बाद में डेवलप करके बना लेगी इंडोस्पर्म। तो अब फ्यूचर में देखिए ओव्यूल का बाकी चीज में क्या ट्रांसफॉर्मेशन होगा। ओव्यूल की जो इंटेगमेंट थी अब कहलाएगी सीड कोट, आउटर और इनर सीड कोट। न्यूक्लियस खत्म हो चुका है, बाकी सारी चीजें गायब हो चुकी हैं। जायगोट डेवलप कर रहा है एम्ब्रियो में और अंदर नरिशमेंट देने के लिए है इंडोस्पर्म। कल मैंने इतना बता दिया था। एम्ब्रियो में अगर देखा जाए तो उसमें दो भुजाएं होती हैं डाइकॉट वाले में, जिसको हम लोग बोलते हैं कॉटिलिडन। अगर मोनोकॉट होगा तो उसमें सिंगल भुजाएं होंगी। हमेशा हम लोग एम्ब्रियो को कॉटिलिडन के आधार पे ही पढ़ते हैं। जैसे मैंने बोला अगर डाइकॉट होगा तो मेरे दो आर्म क्या है, कॉटिलिडन है, तो मेरी बॉडी का पोर्शन इस जो आर्म जो लगा हुआ है कॉटिलिडन, इसके ऊपर का जो भी बॉडी का पोर्शन होगा ये कहलाएगा एपिकोटिल। और सर एपिकोटिल का जो टिप होगा, ये वाला, ये जो सर है, ये जो किनारा है, ये होगा स्टेम टिप या प्लूम्यूल। आगे चल के ये सूट सिस्टम बनाएगा। कॉटिलिडन का नीचे का पोर्शन ये कहलाएगा हाइपोकोटिल, सिलेंड्रिकल होगा। और हाइपोकोटिल का जो टिप होगा उसमें होगा रेडिकल, और रेडिकल को कवर करने वाला रूट कैप। रेडिकल आगे चल के रूट सिस्टम बनाएगा। तो डाइकॉट में क्या दिखा आपका, ये आपका हाइपोकोटिल, एपिकोटिल और ये दो कॉटिलिडन, दोनों कॉटिलिडन ने ऐसे अपने आप को घेर के अंदर प्लूम्यूल और रेडिकल को बचा के रखा हुआ है। अब आता है मोनोकाट। मोनोकाट सीड को अगर मैं देखूं तो उसमें सिंगल कॉटिलिडन है। ऐसे सोचिए मेरे एक आर्म है खाली, एक आर्म गायब हो गया, ऐसे मैंने पीछे कर लिया। अब एक आर्म है तो जाहिर सी बात है एक कॉटिलिडन कहलाएगा। अब कॉटिलिडन के ऊपर का पोर्शन ये वाला, फिर वही कहानी, एपिकोटिल, हाइपोकोटिल। एपिकोटिल का टिप प्लूम्यूल या स्टेम टिप, और हाइपोकोटिल उसका जो पहले आएगा रेडिकल और कवर करने के लिए रूट कैप। यहाँ पे सिंगल है तो एक साइड पे लगा है और एक साइड को क्या बोलते हैं, लेटरल। ऐसे लगा है और कुछ जैसे लग रहा है कि किसी चीज को रोक रहा है, सील्ड का काम कर रहा है। तो मोनोकॉट में जो सिंगल कॉटिलिडन होता है वो सील्ड शेप्ड होता है और उसका नाम होता है स्क्यूटेलम। क्या नाम होता है, स्क्यूटेलम। तो वन साइड में लगा होगा, सील्ड शेप्ड होगा, क्या कहलाएगा, स्क्यूटेलम। अच्छा, जो दूसरा कॉटिलिडन है वो तो है नहीं, लेकिन उसका थोड़ा सा बचा हुआ पार्ट दिखता है कि लगता है कि यहां से दूसरा कॉटिलिडन निकला था, तो उसको हम लोग बोल देते हैं ईपी ब्लास्ट। क्या बोल देते हैं बेटा, ईपी ब्लास्ट।
तो बस डाइकॉट को ही बस एक कॉटिलेडन काटो, मोनोकॉट बन गया। जब दो कॉटिलेडन था तो उसने एपिकोटिल और हाइपोकोटिल को दबा के रखा हुआ था अपने अंदर, यानी प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन दे रहा था। लेकिन सर जब सिंगल कॉटिलेडन हुआ तो अब एपिकोटिल यानी ये प्लूमुल वाला, हाइपोकोटिल रेडिकिल वाला एक्सपोज हो गया। अब इसको प्रोटेक्शन कौन दे? तो सर इसको प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पे एक अलग से कपड़ा लगाया जाता है, अलग से एक और सीध लगाई जाती है कवरिंग। एपिकोटाइल में जो कवरिंग होती है उसको बोलते हैं कोलियोप्टाइल। क्या बोलते हैं? कोलियोप्टाइल। और जो हाइपोकोटिल को कवर करता है उसको बोलते हैं कोलियोराइजा। तो कहा जाता है डाइकॉट और मोनोकॉट सीड में कोलियोप्टाइल और कोलियोराइजा की जरूरत कहां पड़ेगी? तो बोलते हैं सर जहां पे काम होगी वहीं पे जरूरत पड़ेगी। जब डाइकॉट था तो उसने एपिकोटिल और हाइपोकोटिल को कवर किए हुए था तो उसको जरूरत नहीं था दोनों कॉटिलेडन ने। लेकिन जब मोनोकॉट आया सिंगल कॉटिलेडन वाला, तो एक कॉटिलेडन कम पड़ गया, तो यहाँ पे एडिशनल कवरिंग की जरूरत पड़ी। एपिकोटाइल को कवर करने वाला कोलियोप्टाइल और जो हाइपोकोटाइल को कवर करता है उसको बोलते हैं कोलियोराइजा। हाइपोकोटाइल में आपका रेडिकिल रूट बनाएगा, तो जाहिर सी बात है कोलियोराइजा, राइजा शब्द रूट के लिए आता है। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कोलियोप्टाइल और कोलियोराइजा कहाँ मिलेगा, तो इसको बोलते हैं it is found in monocot seed. अच्छा, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि डाइकॉट और मोनोकॉट में पहले कौन आया? तो हमने देखा कि मोनोकॉट में दूसरे कॉटिलेडन का रेमिनेंट दिख रहा है, यानी पहले डाइकॉट था और एक कॉटिलेडन कट गया, अब क्या हो गया? मोनोकॉट। तो याद रखिएगा monocot is advance than dicot. यहां से कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। डाइकॉट, मोनोकॉट, पहले आया डाइकॉट, एडवांस है आपका मोनोकॉट। कोलियोप्टाइल, कोलियोराइजा, तो सर कोलियोप्टाइल सस्पेंसर लटकने के लिए होता है, ठीक है ना, मतलब जैसे एम्ब्रियो जिससे अटैच होगा मैटरनल जो आपका सीड के अंदर, उसका नाम होगा सस्पेंसर। सस्पेंसर मतलब होता है लटकने के लिए। ये फिगर आप लोग जरा देखिए क्या है, ऐसा ही बना है। अच्छा, आपको अगर लेबलिंग पहचानना होगा तो कैसे पहचानोगे? तो लेबलिंग बस सिंपल सा देखिए, एकदम आसानी से पहचाना जा सकता है। पहले फोकस करेंगे हम लोग कॉटिलेडन पे, तो आपको देखिए एक कॉटिलेडन यहाँ है, ठीक है, और एक आपका ये दूसरा कॉटिलेडन है।
<clears throat> तो जैसे कॉटिलिडन है, ये थोड़ा सा हैंग कर रहा है, अभी देख लेते हैं एक मिनट रुको। ये जैसे कॉटिलिडन है, दोनों आर्म को खोलेंगे और जैसे खोलेंगे इन दोनों आर्म को तो यहाँ पे जहाँ पे टच था कॉटिलिडन, ये ऊपर वाला पोर्शन होगा क्या कहलाएगा, प्लूम्यूल, और जो सिलेंड्रिकल नीचे वाला पोर्शन होगा ये क्या कहलाएगा, हाइपोकोटाइल, और उसकी पहले आएंगे रेडिकल और रेडिकल को कवर करने वाला रूट कैप। तो कभी भी लेबलिंग पढ़ना हो तो कैसे पढ़ोगे जरा देखो, ऐसे है तो दोनों आर्म को यहां से पकड़ो, खोल दो, तो खोलोगे तो यहां से जुड़ा था तो दोनों आर्म यानी कॉटिलिडन, और जहां पे ये जुड़े थे ये क्या हो जाएगा, प्लूम्यूल एपिकोटाइल का part, below cylindrical portion is hypocotyl और इसका टिप रेडिकल, और इसको कवर कौन करेगा, रूट कैप। अब पूछा जाता है कि सर रूट कैप यहाँ पे क्यों पाया जाएगा? रेडिकल जब रूट बनाती है तो इसको सॉइल में पेनिट्रेट करना पड़ता है, मतलब मिट्टी में जाएगा और मिट्टी में फ्रिक्शन ज्यादा होता है, घर्षण ज्यादा होता है, तो ये जो रेडिकल का जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है वो टूट ना जाए, उसको प्रोटेक्शन करने के लिए क्या आता है, रूट कैप। अब देखिए डाइकॉट से मोनोकॉट बना, ये देखिए मोनोकॉट में एक कॉटिलेडन दिख रहा है खाली यहाँ पे। ये जो single lateral one sided cotyledon होता है इसको बोलते हैं स्क्यूटेलम। अब जहां से लगा है वहां से देखिए उसके ऊपर का पोर्शन एपिकोटाइल और नीचे का पोर्शन हाइपोकोटाइल। एपिकोटाइल में आपका सूट अपेक्स वाला यानी प्लूम्यूल पाया जाएगा, और हाइपोकोटाइल में आपका, अगर मैं छोटा कर दूं थोड़ा सा, हाइपोकोटाइल में आपका नीचे पाया जाएगा रेडिकल और उसको कवर करेगा रूट कैप। दूसरा कॉटिलेडन नहीं है, उसका रेमिनेंट बचा हुआ पार्ट है जिसको हम लोग बोलते हैं एपीब्लास्ट। फिगर देखिए और चीजें क्लियर कर लीजिए। तो सर इसको, ये जो एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल को दो कॉटिलेडन नहीं है तो कोई इसको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा है, इसलिए इसको अलग से प्रोडक्शन के लिए कवरिंग आती है। एपिकोटाइल को यानी सूट अपेक्स को कवर करने वाला कोलियोप्टाइल और रेडिकल और रूट कैप को कवर करने वाला कोलियोराइजा। तो एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कोलियोप्टाइल और कोलियोराइजा कहाँ पाया जाएगा, तो आप सिंपली जवाब दे दीजिएगा कि सर ये आपका पाया जाएगा मोनोकॉट सीड में, क्योंकि उसमें वो जरूरत पड़ती है, प्रोटेक्शन चाहिए ना, शुरू में है, इनको नुकसान ना हो। जरा बताइए पल्ले पड़ा, क्लियर हो गया? तो डाइकॉट मोनोकॉट, डाइकॉट था तो दबा के रखा था, कोई अलग से प्रोटेक्टिव लेयर की जरूरत नहीं थी। मोनोकॉट था तो अलग से चाहा कोलियोप्टाइल कोलियोराइजा, इस बार कोलियोप्टाइल और कोलियोराइजा पूछा गया है, आपको याद होगा।
कोई भी डाइकॉट की बात करोगे तो डाइकॉट में एम्ब्रियो में क्या होगा, दो कॉटिलेडन और एपिकोटिल और हाइपोकोटिल। एपिकोटिल का टिप प्लूमुल या सूट अपेक्स और हाइपोकोटिल का tip radicle. A typical dicot embryo consists of an embryonal axis and two cotyledon. Embryonal axis का portion, the portion of embryonal axis above the level of cotyledon is called epicotyl, which terminate with plumule और स्टेम टिप, जिसका टिप क्या कहलाएगा, प्लूमुल या स्टेम टिप। आगे चल के सूट सिस्टम बनाएगा। The cylindrical portion below the level of cotyledon, ध्यान रखना हाइपोकोटिल सिलेंड्रिकल होता है, जो अभी मैंने फिगर में दिखाया आपको। That terminate at its lower end in the radicle या रूट टिप, और उसको कवर करता है रूट कैप। यहां पे एडिशनल कवरिंग की जरूरत नहीं होती है, क्यों? क्योंकि यहां पे दो कॉटिलेडन है। एम्ब्रियो जब monocot possess only one cotyledon. Grass family में एक कॉटिलेडन को बोलते हैं स्क्यूटेलम, एक साइड लगा होगा that is situated towards one side, और लेफ्ट या राइट साइड को हम लोग बोलते हैं lateral of the embryonal axis. At its lower end embryonal axis के क्या होगा आपका रेडिकल रूट कैप। और भैया दो कॉटिलेडन नहीं है तो इसको कवर करेगा अलग से एक कवरिंग रूट कैप इंक्लोज्ड, मतलब ये घिरा हुआ है in an undifferentiated seed, seed मतलब अलग से कवर आई है, called coleorhiza. The portion of the embryonal axis above the level of attachment of scutellum, scutellum से ऊपर का एपिकोटाइल कहलाएगा। एपिकोटाइल का जो टिप होगा सूट अपेक्स, स्टेम टिप या प्लूमुल, एंड उसमें कुछ नई लीफ बनने स्टार्ट हो गई हैं, few leaf primordia enclosed in a hollow foliar structure, hollow foliar structure coleoptile. तो कोलियोप्टाइल कैसा स्ट्रक्चर होता है, हालो फोलियर, और कोलियोराइजा कैसा होता है, अनडिफरेंशिएटेड सीड। ये भी याद होना चाहिए, 2023 में यहां से क्वेश्चन पूछा गया था। पेज नंबर एनसीईआरटी का बता देते हैं आपको, 36 चैप्टर है बेटा sexual reproduction in flowering plant. अब अगर बेटा आपको एम्ब्रियो देखना है तो कुछ ना करिए, अगर जैसे ग्राम चने में एम्ब्रियो देखना है तो आपको पता है चने में इंडोस्पर्म कंज्यूम हो चुका है, तो कैसे देखोगे, इंडोस्पर्म, इंडोस्पर्म तो दिखेगा नहीं। तो जैसे ही सीड कोट हटाओगे चने का, आपके हाथ में जो आया वो क्या है, एम्ब्रियो। चने की जो दो दलियां हैं वो क्या है, कॉटिलेडन, और उसमें जो धागा नुमा निकलता है जो कॉटिलेडन के ऊपर का पोर्शन होगा वो क्या कहलाएगा, एपिकोटाइल, और नीचे का होगा हाइपो।
जब आप चना को भिगो के रखें कुछ दिनों तक तो उसमें से जब अंकुरण होगा, जिसको बोलते हैं जर्मिनेशन, तो जो पहले बाहर निकलता है, जो बाहर निकला चना में बाहर, वो है आपका हाइपोकोटाइल। बाहर निकला हाइपोकोटाइल, ध्यान रखना, बाहर क्या निकला हाइपोकोटाइल, और अंदर जो होगा वो क्या होगा आपका एपिकोटाइल वाला पोर्शन, बहुत छोटा सा होता है। पहले हाइपोकोटाइल बाहर निकलेगा, वो बाहर निकल के तुरंत क्या बनाने लगेगा रूट, और फिर धीरे धीरे बड़ा होगा एपिकोटाइल, और वो क्या बना लेगा शूट। सीड। अब बेटा ये वाला जो पार्ट है ये एक्चुअली मैं आपको बता चुका हूं ऑलरेडी, तो ये आपको एनसीईआरटी ने दोबारा फिर पढ़ाया, कैसे पढ़ाया बता रहे हैं। देखें सीड आपको अभी मैंने बता दिया था, अगर ऐसे सीड जिसमें इंडोस्पर्म एम्ब्रियो के मैच्योरिटी के बाद भी बचा रहा तो बोलते थे इंडोस्पर्मिक सीड, और कंज्यूम हो गया था तो बोलते थे नॉन इंडोस्पर्मिक सीड। अब इन्हीं इंडोस्पर्मिक या नॉन इंडोस्पर्मिक में जो इंडोस्पर्म बचा है वो नरिशमेंट का काम करता है, इसलिए एक नाम और रख देते हैं स्वलन होने के कारण। अगर इंडोस्पर्मिक रहा तो बोलेंगे एल्ब्यूमिनस, और नॉन इंडोस्पर्मिक होगा तो उसका एक नाम और रख सकते हैं नॉन एल्ब्यूमिनस या एक्स एल्ब्यूमिनस, ठीक है ना। फिर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जिन सीड में इंडोस्पर्म कंज्यूम हो चुका है, अब आगे चल के जब एम्ब्रियो रूट और शूट बनाएगा तो उसको खाना कौन देगा? तो कल ही मैंने बता दिया था, इसकी जिम्मेदारी कॉटिलेडन लेता है। कॉटिलेडन फूड को स्टोर करके स्वलन हो जाता है। तो नॉन इंडोस्पर्मिक सीड के कॉटिलेडन विजिबल होते हैं, आप देख सकते हो। कई सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर इंडोस्पर्मिक सीड में कॉटिलेडन नहीं पाया जाता। नहीं, चाहे इंडोस्पर्मिक हो चाहे नॉन इंडोस्पर्मिक हो, कॉटिलेडन हर एक में पाया जाएगा। इंडोस्पर्मिक में कॉटिलेडन मेम्ब्रेनस होता है, जरूरत नहीं उसको खाना रखने की क्योंकि इंडोस्पर्म बचा हुआ है। लेकिन नॉन इंडोस्पर्मिक सीड में इंडोस्पर्म कंज्यूम हो चुका है, तो अब कोई ना कोई तो जिम्मेदारी लेगा खाना देने की। कौन लेता है? कॉटिलेडन। ठीक है, पब्लिक फिगर 51। बच्चा एनसीईआरटी 1 क्यों नहीं पढ़ा रहे? देखिए ये हमारा टेस्ट शेड्यूल है जिसमें हम लोगों ने एनसीईआरटी ट्वेल्थ का पहला यूनिट स्टार्ट किया हुआ है। तो पहले हम पढ़ाएंगे आपको एनसीईआरटी ट्वेल्थ का पहला यूनिट, फिर इसके बाद आपका एनसीईआरटी इलेवेंथ यानी इलेवेंथ वाले जो आप बोल रहे हो उसकी पहला यूनिट। तो अभी sexual reproduction in flowering plant, फिर आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन, उसके बाद रिप्रोडक्टिव हेल्थ, फिर आपका एनसीईआरटी फर्स्ट की पहली unit living world, biological, plant kingdom, animal kingdom, फिर उसके बाद एनसीईआरटी सेकंड की दूसरी यूनिट, फिर ऐसे अल्टरनेट करके चलेगा आपका, ठीक है ना।
Wheat, maize, barley, castor, ये आया हुआ है, आपको पता है। वीट, मेज, बार्ले, कैस्टर ये कैसे होते हैं? इंडोस्पर्मिक या एल्ब्यूमिनस होते हैं। और पी, ग्राउंडनट, ग्राम, ये सब कैसे होते हैं? नॉन इंडोस्पर्मिक या एक्स एल्ब्यूमिनस। सर आपको मैंने बताया था जब सीड बन जाता है तो न्यूसेलस तो खत्म हो चुका था पहले ही, लेकिन कभी-कभी किसी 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 सीड में अभी भी न्यूसेलस बचा रह गया है मैच्योर सीड के अंदर भी, जबकि सीड में जब ओव्यूल से सीड बनता है न्यूसेलस कंज्यूम हो चुका होता है, खत्म हो चुका होता है। लेकिन बायोलॉजी है तो बायोलॉजी में कुछ भी हो सकता है। तो कहते हैं किसी किसी सीड में अभी भी न्यूसेलस मैच्योर सीड में भी बचा हुआ है, इसलिए ऐसे सीड में जिसमें न्यूसेलस अभी भी बचा है उसको हम लोग बोलते हैं पेरीस्पर्मिक सीड, और बचे हुए न्यूसेलस को बोलते हैं पेरीस्पर्म। तो हमेशा नहीं, ओकेजनली, हमेशा नहीं, कभी कभार इन सम सीड्स, जैसे कि कौन कौन एग्जांपल है, ब्लैक पेपर, बीट और एक और आप लिख लीजिए कैस्टर। ब्लैक पेपर, बीट और castor, remnants of nucellus, remnant मतलब बचा कुचा पार्ट न्यूसेलस का, इज आल्सो परसिस्टेंट, अभी तक बचा हुआ है। This residual persistent nucellus is the perisperm. जो बचा हुआ न्यूसेलस है उसको बोलेंगे पेरीस्पर्म, और सीड को बोलते हैं पेरीस्पर्मिक सीड। काम क्या होगा इसका? भी काम क्या होता है? नरिशमेंट देना। क्या काम होता है बेटा? नरिशमेंट देना। तो आपके पास नरिशमेंट देने वाले टिश्यू कितने हुए? एक हुआ एंडोस्पर्म और एक हुआ पेरिस्पर्म। दोनों क्या प्रोवाइड करते हैं? नरिशमेंट। लेकिन प्लॉइडी अगर देखी जाए तो एंडोस्पर्म तो ट्रिपल फ्यूजन के बाद बना था, तो ये कैसा होगा? ट्रिप्लॉइड। और पेरिस्पर्म न्यूसेलस से बना हुआ है तो ये कैसा होगा? डिप्लॉइड। तो इनकी प्लॉइडी में डिफरेंस होता है ट्रिप्लॉइड और डिप्लॉइड का। क्लियर? चलिए आगे बढ़े, यहां तक कोई डाउट?
अब पौधे ने सीड बनाया ही क्यों, ये देखिए पहले। देखिए सीड बनाने से फायदा क्या हुआ, जैसे हमारे बॉडी में हमने बताया था जब ह्यूमन के फीमेल में एम्ब्रियो डेवलप करता है तो उसका कनेक्शन बन जाता है मदर बॉडी से प्लेसेंटा के जरिए, और नाइन मंथ का जो भी प्रेगनेंसी का पीरियड, जेस्टेशन पीरियड होता है, उसको थ्रू आउट नाइन मंथ मदर के बॉडी से नरिशमेंट मिलता रहता है, तो उसको कोई टेंशन की बात नहीं है। जब एम्ब्रियो पूरी तरह से डेवलप कर जाता है तो आराम से बेबी बाहर आ जाता है, तब भी मदर उसको मिल्क फीड कराती रहती, खाना पीना खिलाती रहती है। और प्लांट में जो एम्ब्रियो बना है, अब प्लांट के एम्ब्रियो को मदर बॉडी से हट के जर्मिनेट करके एक नया पौधा बनना है, खुद खाना बनाना है। तो प्लांट ने सोचा मेरे पास दो तरीके थे। शुरुआत के जो प्लांट होते वो क्या करते थे, शुरुआत के प्लांट में जो एम्ब्रियो बनता था वो एम्ब्रियो जर्मिनेट करके एक बॉडी बनाता था स्पोरोफाइट, और वही थोड़े दिन बाद क्या बना लेता था, गैमेटोफाइट, ऐसे अल्टरनेट करता रहता था। लेकिन एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म ऐसे ग्रुप बने, इन्होंने कहा कि मैं अपने एम्ब्रियो को बहुत दिनों तक बचा के रखना चाहता हूं। तो कहेगा अगर अपने एम्ब्रियो को बचा के रखना है तो इसको ऐसा करिए, थोड़ा सा खाना पीना दे के एक स्ट्रक्चर में बांध के रख दीजिए, जब तक उस स्ट्रक्चर के अंदर वो पड़ा रहेगा तब तक जीवित रहेगा, और जब भी फेवरेबल सीजन आएगा तो इसको हम लोग क्या करेंगे, जर्मिनेट करा देंगे। तो इसलिए बना था सीड। एम्ब्रियो को स्टोर करने के लिए कुछ समय तक अनफेवरेबल सीजन से बचाने के लिए बना था सीड। तो जब सीड बना तो सीड के अंदर क्या है, एम्ब्रियो, और उसका खाना देने के लिए नरिशमेंट, नरिशमेंट देगा या तो इंडोस्पर्म या तो कॉटिलिडन, ठीक है। अब सीड के अंदर जो नरिशमेंट वाला टिश्यू है बहुत ज्यादा तो नहीं होगा, काम भर का है, ठीक ठाक है एम्ब्रियो के लिए। अब कहा गया कि भाई मान लीजिए इस सीड को, एम्ब्रियो को खाना भी देना है और साथ ही साथ जब तक सीड जर्मिनेट करके पूरा पौधा यानी लीफ ना बना दे तब तक एम्ब्रियो को जर्मिनेट करने में मदद भी करनी है। तो कहते हैं सीड के अंदर जो एम्ब्रियो है अगर बहुत ज्यादा एक्टिव रहेगा तो इस खाने को खा जाएगा और सीड बनना बेकार हो गया। क्योंकि मान लीजिए जैसे गेहूं का सीड बना तो गेहूं के सीड को आपने रखा तो अब अगले सीजन ग्रो करोगे, इतना समय तक क्रॉस करने के लिए उसके अंदर खाना होता है और उसका एम्ब्रियो कहते हैं इतना ज्यादा एक्टिव ना रखो कि अंदर का खाना खत्म हो जाए, इसलिए एम्ब्रियो को हम लोग इनएक्टिव स्टेज में इतना बस जिंदा रखते हैं कि वो बस जीने लायक रहे, बहुत ज्यादा उसका मेटाबॉलिज्म स्लो कर देते हैं। और किसी भी चीज की मेटाबॉलिज्म स्लो करने के लिए किसी भी चीज के मेटाबॉलिज्म को स्लो करने के लिए वहां पे हमको याद होना चाहिए हमारे बॉडी में जो भी काम धंधा होता है, मेटाबॉलिज्म होता है, उसको करवाते हैं एंजाइम। क्या करवाते हैं? एंजाइम, ठीक है ना। अब उसको जो एंजाइम ने काम करवाया है तो जाहिर सी बात है एंजाइम जो होते हैं वो बहुत अच्छे से काम करते हैं हाइड्रोलिटिक मीडियम में, यानी पानी के प्रेजेंस में। तो कहते हैं इस सीड को ड्राई कर दीजिए, इतना पूरा ड्राई नहीं, इतना ड्राई कर दीजिए कि इसका एम्ब्रियो जिंदा भर रहे, बहुत ज्यादा काम ना करे, इनएक्टिव रहे। जैसे अगर मेरी बॉडी को बहुत ज्यादा पानी नहीं मिले, बस काम भर का पानी पिलाइए आप, ड्रॉप ड्रॉप पिलाइए जिससे मैं बस जिंदा रह सकूं, तो सर विश्वास मानिए हम पढ़ाना तो छोड़िए, चुप मार के एक जगह बैठ जाएंगे, बस सांसें चलती रहेंगी। इसे कहते हैं इनएक्टिव स्टेज या डॉर्मेंट स्टेज, डॉर्मेंसी भी बोलते हैं। तो याद रखिएगा जो सीड का एम्ब्रियो होता है उसको नरिशमेंट देने के बाद उसको हम लोग क्या करते हैं, ड्राई कर देते हैं। ड्राई करने में मॉइस्चर खाली रखते हैं 10 से 15% मॉइस्चर। मुझे नहीं लगता हर किसी के घर में सीड स्टोर करके ना रखा जाता होगा, चने का सीड स्टोर करके रखा जाता होगा, गेहूं का, सबका। सर आप जब इन सीड को स्टोर करके रखते हो तो देखिए पहले घर वाले अगर खेत से कटवा, खेती हो रही तो ठीक है, नहीं तो उसको क्या करते हैं, सुखाते हैं, सुखा के रखते हैं, छत पे फैला देंगे, फिर उसके बाद बड़े-बड़े कंटेनर में रखते हैं। और जहां पे रखेंगे देखेंगे वहां का एरिया ड्राई होना चाहिए, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। कभी बरसात वगैरह में अगर वहां पे नमी पहुंच गई तो फिर दोबारा सुखाते हैं उसको, क्योंकि आपको पता है जैसे नमी पहुंचेगा, पानी मिलेगा, तुरंत जर्मिनेट होने लगेगा, सीड खराब हो जाएगा। सीड को जर्मिनेट कहाँ करवाना है? सॉइल में कराना है, आपके खेतों में करवाना है, ना कि आपके ड्रम के अंदर, कंटेनर के अंदर, ठीक है। चना है ये आप अपने घर में रखें, आज ही लेके जाइए और उसमें पानी उनी छिड़क के रखिए, देखिए कुछ समय बाद उसमें जर्मिनेशन होने लगेगा, एक दो दिन में भिगो के रखिए, देखिए। पूछिए भाई। तो कहते हैं <clears throat> 10 से 15% खाली मॉइस्चर रहता है, तो इस कारण जो एम्ब्रियो होता है वो कैसा हो जाता है, इनएक्टिव, एम्ब्रियो बिकम्स इनएक्टिव, और इस इनएक्टिविटी वाले स्टेज को हम लोग बोलते हैं डॉर्मेंसी। फायदा क्या रहा इसका, स्टोर कर सकते हो सीड को, एक जगह से दूसरे जगह तक ले जा सकते हो। और सीड आप खुद खाओगे तो खाओगे तो लगेगा यार सीड को हमको बचा के रखना चाहिए, कुछ बोओगे कुछ खाओगे। तो एंजियोस्पर्म में देखिए कितना अच्छा काम कर दिया।
As the seed mature, its water content is reduced and seed become relatively dry. औरों की तुलना में ड्राई हो जाता है 10 से 15% मॉइस्चर बाई मास, सिर्फ 10 से 15% मॉइस्चर रहेगा। The general metabolic activity of embryo slow down. The embryo may enter a state of inactivity, जिसको बोलते हैं डार्मेंसी, मतलब एम्ब्रियो मरा नहीं है, बस जीने भर जिंदा है। अरे सही भी है। और अब फेवरेबल कंडीशन आएगा। If favourable condition are available, favourable condition क्या होगा, इसको पानी दीजिए पहले, ऑक्सीजन दीजिए और सुटेबल टेम्परेचर दीजिए, वो जर्मिनेट कर जाएगा। तो आपके घर में हाँ वो जो आंख निकलना होता है उसको स्प्राउटिंग या जर्मिनेशन बोलते हैं। अब सर जैसे जैसे सीड मैच्योर हुआ, ओव्यूल मैच्योर हुआ सीड में, तो जो ओवरी थी वो मैच्योर हो गई फ्रूट में, और ओवरी की वाल बन गई फ्रूट वाल। कभी-कभी फ्रूट वाल तीन भागों में डिवाइडेड होती है। बाहरी वाल को बोलते हैं एपिकार्प, मिडिल को बोलते हैं मेसोकार्प और इनर को बोलते हैं इंडोकार्प, और टोटल मिला के बोलते हैं पेरिकार्प। तो फ्रूट वाल का दूसरा नाम पेरिकार्प। कभी-कभी, हमेशा नहीं, कभी-कभी किसी-किसी फ्रूट में पेरिकार्प डिफ्रेंशिएट होती है, एपिकार्प, मेसोकार्प, इंडोकार्प, और अंदर हो जाएंगे आपके ओवरी की कैविटी यानी कि फ्रूट कैविटी, और पाए जाएंगे seed. The ovary develop into fruit, that is the transformation of ovule into seed and ovary into fruit proceed simultaneously. जैसे आम का ही देखिए, जो पहले कच्ची केरियां आती हैं <clears throat> तो वहां पे देखिए छोटे-छोटे सीड रहते हैं अंदर से, फिर जैसे धीरे-धीरे बड़ा होगा तो फ्रूट वाल भी डेवलप होता है। याद करिए जो कच्ची केरी है, छोटा वाला आम है, उसको ऐसे काटिए तुरंत कट जाएगा, लेकिन जब आम काफी बड़ा हो जाएगा उसको काटिए नहीं कटेगा, बीच में आ गया है इंडोकार्प, जाली पड़ गई है। यानी जैसे जैसे फ्रूट डेवलप करता है अंदर क्या डेवलप करता है, सीड। फ्रूट वाल को हम लोग बोलते हैं पेरिकार्प। अगर ये पेरिकार्प जो फ्रूट वाल है इसके अंदर गूदा पाया जाए, जूस पाया जाए, तो ऐसे फ्रूट को हम लोग बोलते हैं फ्लैसी फ्रूट। जैसे गुआवा खाओ गूदेदार होता है, आम खाइए अभी इस समय मिल रहा है, वो भी कैसा है, फ्लैसी फ्रूट है, ठीक है ना। ऑरेंज है, जूसी है, तो ऐसे को बोलते हैं fleshy fruit. The fruit may be fleshy as in guava, orange and mango, और may be dry as in groundnut and mustard. Groundnut मूंगफली आप खाते हैं, मूंगफली आपके हाथ में वो वाली जो भून के आपको दी जाती है, मूंगफली जो आपके हाथ में वो फ्रूट है। फोड़ा जो छिलका हटाया वो क्या था, फ्रूट वाल, और अंदर क्या थे, फ्रूट की कैविटी, जिसमें हर कई सारे कैविटी थी, और उसी के अंदर आपके रखे थे आपके मूंगफली के दाने। तो जरा देखिए मूंगफली का जो छिलका था वो क्या था, जूसी था या गूदेदार था? नहीं, पल्पी नहीं था। कैसा था, एकदम लकड़ी जैसा, कोई खाता है फेंक देते हो आप लोग। तो इसका मतलब कैसा हो गया, ड्राई फ्रूट।
जो सीड खा रहे हो, जो च-, अ, मूंगफली का लाल वाला, लाल वाला जो है, वो लाल वाला वो सीड कोट है। और जब सीड कोट हटाते हो तो मूंगफली की दो दलियाँ दिखती हैं, वो क्या है, कॉटिलिडन, और अंदर जहाँ कॉटिलिडन जुड़ा है वो छोटा सा एम्ब्रियो। तो मस्टर्ड और ग्राउंडनट कैसे फ्रूट में आएँगे, dry fruit. Guava, orange and mango किसमें आएँगे, fleshy fruit. Many fruits have evolved mechanism for dispersal of seed. कई फ्रूट ने अपने आप को ऐसा विकसित कर लिया कि इस फ्रूट के जरिए उसके अंदर जो सीड है उसको एक जगह से दूसरे जगह ले जाया सक-, जा सके। एक एग्जांपल मैं आपको बता सकता हूं, कोकोनट का फ्रूट। कोकोनट फ्रूट जो होता है वो ज्यादातर कोस्टल एरिया पे होता है। कोस्टल एरिया बोलने का मतलब जो समुद्र के किनारे की जमीन होती है उसको बोलते हैं कोस्टल एरिया। तो कोस्टल एरिया में अगर मान लीजिए, अब तो इंसान बसने लगे, पहले ज्यादा इंसान दिखते नहीं थे, तो भाई मैं वहां पे मैंगो का फ्रूट है तो वहां पे इंसान नहीं होगा तो उसके सीड को कौन लेके जाएगा इधर उधर। तो कहते हैं कि जो कोकोनट का फ्रूट होता है, इसके जो फ्रूट वाल पेरिकार्प होते हैं, उसका जो मीजोकार्प होता है वो फाइब्रस हो जाता है। फाइब्रस होने के कारण ये क्या होगा कि जब मैंगो का फ्रूट मैच्योर हो जाएगा तो पानी में उसको फेंकोगे तो डूबेगा नहीं, उसके ऊपर फ्लोट करेगा और समुद्र की लहरें हो सकता है एक जगह से दूसरी जगह उसको पहुँचा दें, जिसको बोलते हैं डिस्पर्सल ऑफ फ्रूट। कई लोगों ने क्या किया, कई फ्रूट ने ऐसा किया, अपनी फ्रूट वाल को थोड़ा सा जूसी बनाया, जैसे मैंगो का था, बाहरी जो छिलका आप हटाते हो हरा वाला या पीला वाला, वो होता है एपिकार्प, अंदर का जो गूदा होता है वो होता है मीजोकार्प, और जो जाली पड़ी होती है वो होता है इंडोकार्प। तो मीजोकार्प थोड़ा सा जूसी और गूदेदार हो गया, जिसके कारण लोगों ने खाया। तो जब लोगों ने खाया तो लगा कि यार इसको हम यहाँ से वहां लेके जाएँ। कुछ लोगों ने लालच दिया और कुछ लोगों ने जैसा जैसा एडाप्टेशन किया वैसा। जैसे कोकोनट ने लालच नहीं दिया, लेकिन वो आपका समुद्र के जरिए फ्लोट करके एक जगह से दूसरी जगह जा सके वैसा अपने आप को बनाया। <clears throat> तो अब हमको यहाँ से समझ में आता है जो फ्रूट बनता है वो सर कहाँ से बनता है आपका, ओवरी से। ओव्यूल कहाँ से बनता है, सी, अ, सीड कहाँ से बनता है, ओव्यूल से। और जो फ्रूट की दीवार है वो बनती है ओवरी वाल से, ठीक है ना। लेकिन कभी-कभी कोई कोई फ्रूट उसमें क्या करते हैं, ओवरी के अलावा प्लांट का जो फ्लावर था उसका कोई और पार्ट भी पार्टिसिपेट कर देता फ्रूट फॉर्मेशन में। ज्यादातर कौन पार्टिसिपेट करता है, थैलेमस, क्योंकि ओवरी जुड़ता है थैलेमस के पास, ओवरी वाला बदल जाता है ओवरी वाल फ्रूट वाल में और अंदर सीड, और थैलेमस उसको घेर लेता है, ठीक है ना।
स्वलन थैलेमस हो जाता है। ऐसे फ्रूट को हम लोग बोलते हैं फॉल्स फ्रूट। तो याद रखना, फॉल्स फ्रूट में सीड बनेगा, फ्रूट वाल भी बनेगी, लेकिन आप उसको एक्चुअली में खाते नहीं हो। खाते क्या हो, उसका जो स्वलन पार्ट होता है थैलेमस, फ्लैशी हो जाता है खाने। जैसे सेब देखिए, तो जैसे मैं अगर बनाऊं सेब को, चलिए हम लोग सेब का फ्रूट बनाने की कोशिश करते हैं। तो सर ये आपका स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी वाल और अंदर आपके ओव्यूल, मान लीजिए दो हैं ऐसे ओव्यूल। फर्टिलाइजेशन हुआ, ये बदल गई फ्रूट वाल में ऐसे, और इसके अंदर ये आपके सीड बन गए। लेकिन खाते आप ये नहीं हो, खाते हो आपको फ्लैसी थैलेमस, ये वाला हिस्सा खाते हो जो थैलेमस इसको कवर कर लेता है। तो आप लोगों ने सेब खाया होगा, सभी लोगों ने खाया होगा सेब। तो जब सेब खाया होगा आपने देखा होगा कि बीच वाला पोर्शन काट के निकाल देते हो। तो जो निकालते हो बीच वाला काट के, जो जिसमें सीड लगे होते हैं और थोड़ा सा हार्ड लेयर होती है जिसको खाते नहीं फेंक देते हो, वो एक्चुअली ओवरी से डेवलप पार्ट था। और जो आप हिस्सा खाते हो, जो ये वाला पार्ट जो बाहरी वाला था, ये था थैलेमस से। तो बताइए ऐसे फ्रूट, ऐसे फ्रूट जिसमें ओवरी के अलावा थैलेमस भी पार्टिसिपेट करें, उसको क्या बोलेंगे? फॉल्स फ्रूट। ठीक है, तो ट्रू फ्रूट में सिर्फ ओवरी पार्टिसिपेट करेगी और फॉल्स में ओवरी के अलावा और भी पार्ट पार्टिसिपेट करेंगे। Yes Suman, you are right. नहीं बरखा बच्चा, मैंगो नहीं आता। मैंगो में ट्रू फ्रूट है, वहां पे बाहरी लेयर ही क्या है, एपिकार्प, यानी फ्रूट वाल से स्टार्ट हो रहा है, तो उसको हम लोग नहीं बोलेंगे, वहां पे थैलेमस का कंट्रीब्यूशन नहीं है। <clears throat> एग्जाम्पल क्या है फॉल्स फ्रूट के? तो स्ट्रॉबेरी, कैश्यू एंड एप्पल। आपने स्ट्रॉबेरी भी खाया होगा, ले लीजिए भाई साहब, आपने खाया, हम जानते हैं, ये है आपका स्ट्रॉबेरी। तो एक्चुअली देखिए यहाँ पे फ्रूट वाला पार्ट क्या है, स्ट्रॉबेरी मतलब ग्रुप ऑफ फ्रूट है, एक फ्रूट नहीं है, कई सारे फ्रूट हैं। देखोगे आपने स्ट्रॉबेरी में यहाँ पे किनारे पर जब देखोगे बाहर से तो काले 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 ऐसे लगे होंगे। ये छोटे छोटे से जब दांतों से चबाओगे तो किच किच दबते हैं, वो सीड होते हैं। ये जो छोटे छोटे हैं ये सीड है काले काले, और इसी के पास क्या होगा, फ्रूट वाल। ये छोटे छोटे फ्रूट्स हैं, मान लीजिए ये छोटे छोटे से फ्रूट हैं, ग्रुप ऑफ फ्रूट हैं।
ये जितना लाल बना रहा हूं सब फ्रूट हैं छोटे छोटे, लेकिन आप इनको नहीं खाते हो, खाते को बीच वाला पार्ट, और वो क्या होता है, जो अंदर का एकदम जूसी पार्ट होता है वो थैलेमस से बना है। किससे बना है? थैलेमस से। तो स्ट्रॉबेरी में जो छोटे छोटे काले काले दिख रहे हैं वो सीड है, और उस सीड के थोड़ा सा पार्ट क्या है, ओवरी वाल यानी फ्रूट वाल, छोटे छोटे फ्रूट हुए। ये जो छोटे छोटे फ्रूट होते हैं इसको बोलते हैं इकीन, क्या बोलते हैं, अकीन भी बोलते हैं, तो ये भी याद कर सकते हो। और अंदर का जो गूदा होता है वो थैलेमस का बना है, इसका मतलब कैसा फ्रूट हो गया, फॉल्स फ्रूट। जो काले होते हैं वो सीड होता है, और उसके थोड़ा सा पार्ट, भाई सीड के थोड़ा सा अगल बगल थोड़ा सा एक लेयर बनेगी, वो क्या होगी, फ्रूट वाल। तो टोटल क्या कहलाएंगे, फ्रूट। ये आपका एप्पल का एक लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है, जब एक एप्पल को ऐसे काटा गया है और एक ऐसे ट्रांसवर्स, तो ऐसे दिखेगा आपको। तो आज जाना अपने एप्पल को, हमेशा एप्पल तो हम लोग ऐसे ही काटते हैं, लॉन्गिट्यूडनल, ट्रांसवर्स काटना तो कुछ ऐसा दिखेगा। तो ये जो बाहरी लेयर जो खाते हो तुम लोग, इतना वाला पोर्शन ये थैलेमस का बना होगा, और ये वाला, ये अंदर वाला पोर्शन क्या होगा, ओवरी वाल यानी फ्रूट वाल, और अंदर क्या होगा, सीड। कॉटिनिडल नहीं, कॉटिलिडन, कॉटिलिडन सीड नहीं होता, कॉटिलिडन थोड़ी सीड होता है यार। सीड है, सीड की बाहरी दीवार सीड कोट, और अंदर पाया जाता है एम्ब्रियो। एम्ब्रियो के आर्म, भुजाओं को बोलते हैं कॉटिलिडन, और कॉटिलिडन का एम्ब्रियो का एक एक्सिस बनेगा, एपिकोटिल एंड हाइपोकोटिल। चलिए भाई, तो एप्पल, स्ट्रॉबेरी और कैसू कैसे फ्रूट होते हैं, फॉल्स फ्रूट। किसी किसी में बेटा जो फ्रूट बनता है वो बिना फर्टिलाइजेशन के बन जाता है, तो formation of fruit without fertilization, तो इसको हम लोग बोलते हैं पार्थिनोकार्पिक फ्रूट। <clears throat> ठीक है ना, क्या बोला गया, पार्थिनोकार्पिक फ्रूट। और इसका एग्जाम्पल होता है बनाना। एक खास बात है, पार्थिनोकार्पिक फ्रूट फॉल्स नहीं है, वो ट्रू फ्रूट है, लेकिन विदाउट सीड है, विदाउट फर्टिलाइजेशन है। तो याद रखना, पार्थिनोकार्पिक फ्रूट आपका अलग प्रकार का है, ट्रू में तो नहीं आएगा ना फॉल्स में आएगा, अलग टाइप आ गया विदाउट फर्टिलाइजेशन के टाइप में। Can be induced through the application of growth hormone and such fruit are seedless. तो याद रखिएगा, <clears throat> जो नेचुरल बनाना पाया जाता है, जंगली बनाना अगर देखो, उसको काटोगे तो अंदर काले काले सीड मिलेंगे, लेकिन जो आपको बिकने वाला मिलते हैं उसमें सीड नहीं मिलते हैं, यानी वो किससे बनाया गया है, पार्थिनोकार्पी से। हार्मोन आप इंड्यूस कर सकते हैं, हार्मोन का नाम लिख लीजिए ऑक्सिन। <clears throat> बरखा कहाँ से कॉन्सेप्ट लेके आ रहे हो बेटा? ट्रू फ्रूट ओवरी से बनता है, उसमें फ्रूट वाल, सीड सबका पाएगा। फॉल्स फ्रूट में भी सीड होता है भाई साहब, उसमें भी ओवरी बनाती है, लेकिन उसमें क्या होता है कि कोई और पार्ट पार्टिसिपेट कर देता है फ्रूट बनाने में, जैसे कि थैलेमस। तो वहां पे हम ओवरी ना खा के क्या खाते हैं, थैलेमस। तो हम लोग कहते हैं झूठा फल है, रियलिटी में ओवरी नहीं खा रहे हैं, कुछ और खा रहे हैं, लेकिन वहां पे भी सीड बनता है। बस सीड कहाँ नहीं बनता, पार्थिनोकार्पिक फ्रूट में, और बिना फर्टिलाइजेशन का बना है, याद रखिएगा। Seed offer several advantage to angiosperm. Seed angiosperm को कुछ एडवांटेज देता है। क्या देगा? पहले तो स्टोर किया जा सकता है, एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में मदद करेगा, और आपका अगर फेवरेबल समय ना रहा तब तक इंतजार करेगा जब तक कि क्या ना आ जाए, फेवरेबल सीजन। सीड किसका प्रोडक्ट है? sexual reproduction का, तो वेरिएशन भी देगा, याद रखिएगा। पढ़ेंगे अभी लैंग्वेज, लैंग्वेज कठिन लगता है। क्या क्या दिया? स्टोरेज, डिस्पर्सल, एक जगह से दूसरे जगह जाने में मदद किया। तीसरा, फेवरेबल कंडीशन ना रहा, मान लो अनफेवरेबल कंडीशन को झेलने में मदद किया, क्रॉस करने में मदद किया, और sexual reproduction का प्रोडक्ट है इसलिए वेरिएशन भी देगा। जब सीड फॉर्मेशन हमने देखा तो सीड फॉर्मेशन के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट पड़ी थी, जबकि पॉलिनेशन वगैरह के लिए वाटर तो बड़ा मुश्किल से था, रेयर था, आपने देखा था। तो कहते हैं firstly since reproductive processes such as pollination and fertilization are independent of water, seed formation is more dependable. Also seed have better adaptive strategy for dispersal to new habitat and help the species. कई सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर सीड में आपने बताया कि सीड तो ड्राई होता है, 10 से 15% मॉइस्चर होता है, तो पानी कहाँ जरूरत होगी? सर ये मैच्योर सीड ड्राई होता है, जब मैच्योर हो गया, जो आप अपने घर में रखते हो वो मैच्योर सीड है, वो ड्राई होता है, उसमें 10 से 15% मॉइस्चर होता है। लेकिन आप सभी जानते हैं शुरुआत में जब सीड बड़ा होता है तो बड़ा होने के लिए उसको पानी चाहिए सर। खेतों में पानी दिया जाता है जब फ्रूटिंग होने वाला था उससे पहले, गेहूं में हर फ्रूट आप जो खेती की उनको पता भी होगा, नहीं दोगे तो ढंग से उसमें फल नहीं लगेगा। बड़ा होना है ना उसको, फूलना है तो पानी चाहिए ही चाहिए।
साथ ही साथ also seed have better adaptive strategy for dispersal to new habitat. Mango के सीड को अगर इंडिया में किसी ने खाया, मान लीजिए यूपी में किसी ने खाया, तो जाके मुंबई में या हर उत-, अ, यूपी के हर राज्य में लगाने की कोशिश करेगा। तो खाया तो अच्छा लगा है, उसको यहाँ से वहाँ ले जाने में मदद होगा। तो help the species to colonize in other area as they have sufficient food reserve. Food reserve ज्यादा है। Young seedling are nourished until they are capable of photosynthesis on their own. Seed ने इतना ज्यादा खाना दे के भेजा कि उसको जब तक एम्ब्रियो इनएक्टिव पड़ा है तब तक थोड़ा बहुत खाना मिलता रहेगा, और जब तक जर्मिनेट करेगा, रूट बना लेगा, स्टेम बना लेगा, ब्रांच बना लेगा, जब पत्तियाँ आ जाएँगी, लीफ आ जाएगा, तब तक नरिशमेंट दिया जाता है। और जैसे ही लीफ आ गया तो लीफ खुद ही फोटोसिंथेसिस करने लगता है। कहते हैं जब तक प्लांट जो सीडलिंग नया पौधा जर्मिनेट कर रहा है, जब तक खुद से फोटोसिंथेसिस ना करना स्टार्ट कर दे, तब तक उसको खाना कौन देता है? Seed. The hard seed coat provide protection to the young embryo. Being product of sexual reproduction, they generate new genetic combination leading to variation. तो यहाँ पे इतना स्टोरेज, डिस्पर्सल, वेरिएशन देगा क्योंकि sexual reproduction का प्रोडक्ट है और एक जगह से दूसरे जगह आसानी से जा सकते हैं। Seed is the basis of our agriculture. हमारे एग्रीकल्चर का सीड क्या है? आधार है। बिना सीड के खेती इमेजिन करिए कैसा लग रहा होगा। साथ ही साथ जब सीड बना तो सर उसमें डिहाइड्रेशन और डार्मेंसी मैच्योर सीड को स्टोर करने के लिए क्रूशियल है। क्रूशियल मतलब बहुत ही जरूरी है। अगर आपने अपने ड्रम में सीड को रख दिया कैसा वाला, बिना डिहाइड्रेट किए, बिना सुखाए, खराब हो जाएगा कि उसका, उसका एम्ब्रियो डार्मेंट नहीं रहेगा, वो अंदर के खाना खा के जर्मिनेट करेगा और सड़ जाएगा। तो भाई उसको सुखाइए, सुखाने के कारण उसका एम्ब्रियो इनएक्टिव होगा तो ज्यादा दिनों तक चलेगा। For storage of seed which can be used as food throughout the year, also to raise new crop in the next season. आपने देखा होगा आपके घर में जो भी सीड रखा जाता है उसको कुछ खाने के लिए यूज करते हैं और कुछ हमें आज भी याद है हमारे घरों में जब हमारे घर में खेती होती थी तो एक मटका बनाया जाता था मिट्टी का, उसके अंदर सीड जो अच्छे अच्छे क्वालिटी के होते थे उसको बचा के रख दिया जाता था, अगले साल बोया जाएगा। अब नहीं रखा जाता है, उसका रीजन यह है कि अब हम लोग सीड खरीद के लाते हैं सीड बाजार से, ठीक है ना। वहाँ सीड मार्केट बना होता जहाँ पे अलग-अलग वैरायटी की सीड बनाई गई है लैब में, हाइब्रिड जिनका नाम होता है, और वहाँ से खरीद के आता है।
Can you imagine agriculture in the absence of seed और in the presence of seed which germinate straight away soon after formation and can not be stored? आप इमेजिन करिए अगर सीड ना हो तो एग्रीकल्चर कैसा फील होगा, बड़ा मुश्किल लगेगा, वेरिएशन नहीं मिलेगा, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के जरिए करोगे। दूसरा, अगर जो सीड बना उसको स्टोर ना करो, तुरंत जर्मिनेट कर जाए तो सारा काम बेकार हो गया। कोई अपने घर में स्टोर नहीं करेगा तो कोई बोएगा नहीं। सोचो गेहूं हो और गेहूं तुरंत, अ, अ, खेत में गिरे और नया गेहूं का पौधा बनाने लगे, कोई गेहूं की खेती करेगा? नहीं करेगा। वीट की खेती कोई नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि भाई वो स्टोर नहीं करेगा तो उसके खाने के लिए नहीं रहेगा, तो क्यों करने जाएगा मेहनत। अब पूछा गया कि ये जो सीड है ये कितना समय तक जीवित रह सकता है, तो कहते हैं कि ऐसे ऐसे रिकॉर्ड मिले हैं कुछ सीड के, आप सुन के बड़े आश्चर्य हो जाओगे। तो कहते हैं सर एक है ल्यूपिनस आर्कटिकस, क्या है? ल्यूपिनस आर्कटिकस, कहां मिला? Arctic tundra. और कहते हैं दस हजार साल पुराना था, ten thousand years old, yet viable, यानी अभी भी जिंदा था। इसको जब बोया गया तो पौधा निकल के आया। सोचिए, ल्यूपिन स्वीट पी बोलते हैं, ऑर्नामेंटल होता है, सजावटी पौधा होता है। कहां मिला था? Arctic tundra. Arctic और एंटार्क्टिक, जो नॉर्थ पोल होता है वो जो उसका बर्फीला क्षेत्र होता है उसको बोलते हैं आर्कटिक, और जो साउथ पोल का बर्फीला क्षेत्र होता है उसको बोलते हैं एंटार्क्टिक। और सर बर्फीलो क्षेत्रों में जो भी वेजिटेशन यानी पेड़ पौधे पाए जाते हैं उस वेजिटेशन का नाम होता है टुंड्रा वेजिटेशन, ठीक है ना। तो टुंड्रा मतलब यही है वेजिटेशन फाउंड इन स्नो वाले एरिया, बर्फीलो क्षेत्रों में। इतना साल पुराना था और जिंदा था, सोचिए। एक सीड और मिला जिसका नाम है, हालांकि यहाँ पे लिखा है तो उसी के बारे में लिखा है, the oldest seed is that of lupin, Lupinus arcticus पूरा नाम है। एक्सकेवेटेड, एक्सकेवेशन मतलब होता है खोज की गई थी। जब कहीं पे पुरानी चीजों की खोज की जाती है तो लोग वहां की मिट्टी को हटा के चीजों को ढूंढते हैं। From Arctic tundra the seed germinated and flowered after an estimated record of ten thousand years of dormancy. कितना साल पुराना था सर? दस हजार साल पुराना था डॉर्मेंट। और इसको बोया गया, सिर्फ पौधा नहीं बना, उसमें FLOWERING भी हुई।
इसका मतलब प्लांट ने हमसे ज्यादा एडवांस है। कुछ भी नेचुरल कैलामिटी वगैरह कुछ आएगी तो कहेंगे चिंता ना करो, दस हजार साल बाद भी अगर फेवरेबल सीजन होगा तो उग जाया जाएगा। एनिमल नहीं ऐसा कर पा रहा है। पढ़ ले रहे हो, पढ़ा ले रहे हो, लेकिन इतनी अभी टेक्नोलॉजी हम लोग ढूंढ रहे हैं कि कुछ भी करें हम भी अपने आप को बचा के रखें। हमसे बहुत एडवांस हो चुके हैं लोग। <clears throat> रिसेंट रिकॉर्ड, अभी एक ताजा ताजा रिकॉर्ड मिला है दो हज़ार साल पुराने सीड का। two thousand years old viable seed is of the date palm. Date palm का नाम है Phoenix dactylifera, discovered during the archaeological excavation at King Herod's palace near Dead Sea. Dead Sea के पास राजा हेरोड का पैलेस था, वहां पे आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन हुआ। पुरातत्व, पुराने वाले चीजों की खुदाई करने वाले विभाग जब वहां पे चीजों को ढूंढ रहे थे, गए होंगे सोना चांदी ढूंढने, मिल गया सीड। तो इसको दो हज़ार साल का पुराना था, इसको बोया गया तो इससे भी खजूर के पेड़ बन के आए। ठीक है ना, दोनों डेटा आपको याद होना चाहिए। <clears throat> अब पूछा गया कि वैसे तो फ्रूट के अंदर कुछ में एक सीड होता है और किसी किसी में सीड की संख्या बहुत ज्यादा होती है और किसी किसी में बहुत ही ज्यादा होती है, हजारों की संख्या में होते हैं, पाउडर जैसे सीड होते हैं। मतलब आप फ्रूट खोलिए, सीड कोट हटाइए, फ्रूट वाल हटाइए, अंदर जो सीड मिलेगा वो पाउडर फॉर्म में मिलेगा। मतलब कि पाउडर के हर दाना, हर टुकड़ा क्या एक नया सीड है। हजारों की संख्या में सीड मिलते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल है ऑर्किड। तो ऑर्किड फ्रूट में हजारों यानी और ज्यादा सीड होंगे, हजारों की संख्या में होंगे तो बहुत छोटे होंगे, टाइनी सीड मिलेंगे। ऐसे ही एग्जांपल है बेटा कुछ पैरासिटिक स्पीसीज के, ओरोबैंकी एंड स्ट्राइगा। तो याद रखिएगा ओरोबैंकी, स्ट्राइगा, ऑर्किड, इनमें हजारों की संख्या में छोटे छोटे सीड पाए जाते हैं। ऑर्किड आप जानते हैं ईपीफाइट है, किसी प्लांट के ऊपर ग्रो करता है लेकिन पैरासाइट नहीं होता। ओरोबेंकी एंड स्ट्राइगा आपका पैरासिटिक प्लांट है, ये भी किसी प्लांट के ऊपर ही ग्रो करेंगे लेकिन अपना पूरा नरिशमेंट किससे लेते हैं, प्लांट से, इसलिए कैसे बोले जाएंगे, पैरासिटिक प्लांट। <clears throat> फाइकस, आपने फाइकस गूलर देखा होगा। फाइकस के जो फ्रूट है उसको काटो, अंदर देखो छोटे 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 बहुत सारे सीड मिलेंगे। और फाइकस का फ्रूट भी बहुत छोटा होता है, सीड बहुत छोटा है। बरगद का पेड़ देखिए कितना विशाल, उसका फ्रूट इतना छोटा और अंदर और भी छोटा सीड। ऐसे कट करके देखो तो अंदर ढेर सारे ऐसे ऐसे छोटे छोटे सीड लगे होंगे।
काटो मिलेगा आपको। सोचिए इतने छोटे सीड से कितना विशाल बरगद का पेड़ बन जाता है। और एक बरगद के पेड़ में कहते हैं करोड़ों की संख्या में सीड होते हैं। एपोमिक्सिस एंड पॉलीएम्ब्रियोनी। <clears throat> अभी तक आपने देखा कि सीड जो बनता है वो कौन सा प्रोडक्ट है? sexual reproduction का प्रोडक्ट होता है। Although seed in general are the product of fertilization, लेकिन कुछ FLOWERING PLANT में, बायोलॉजी तो एक्सेप्शन का केस है, कुछ FLOWERING PLANT में सीड बन गया लेकिन बिना फर्टिलाइजेशन का। In a few flowering plants such as some species of Asteraceae and grasses, grass family और एस्टेरेसी फैमिली के कुछ स्पीसीज में, सब में नहीं कुछ में, have evolved a special mechanism to produce seed without fertilization. और सर मैंने आपको डे वन से बताया था कि अगर सीड बिना फर्टिलाइजेशन का बन रहा है, जहाँ फर्टिलाइजेशन ना हो कौन सा रिप्रोडक्शन कहलाता है? एसेक्सुअल, ठीक है ना। और इसको हम लोग बोलते हैं एपोमिक्सिस। जो काम हो रहा है उसको बोलते हैं एपोमिक्सिस, और जो सीड होता है उसको बोलते हैं एपोमिक्टिक सीड, ठीक है ना, बिना फर्टिलाइजेशन का बना है। जबकि सीड बनना कैसा, अ, प्रक्रिया है? sexual reproduction का है। तो हो रहा है एसेक्सुअल, बना रहा है सीड, सीड बनना सेक्सुअल है, तो कहते हैं मिमिक्री कर रहा है किसका? सेक्सुअल का। 2023 का क्वेश्चन कि एपोमिक्सिस, एपोमिक्सिस क्या होता है? Formation of seed without fertilization, यानी कि कैसा हो गया? sexual reproduction, जो मिमिक्री कर रहा है किसकी? sexual reproduction, ठीक है ना। What is fruit production without fertilization, तो उसको हम लोग बोलते थे पार्थिनोकार्पी। अगर सीड बिना फर्टिलाइजेशन के बना तो एपोमिक्सिस, फ्रूट बिना फर्टिलाइजेशन के बना तो पार्थिनोकार्पी। अगर जाइगोट या एम्ब्रियो, जाइगोट, एम्ब्रियो या ऑर्गेनिज्म शब्द आ जाए, मतलब फ्रूट ना हो, सीड ना हो, उसको छोड़ के कोई भी चीज बिना फर्टिलाइजेशन का बनता है, फॉर्म्ड विदाउट फर्टिलाइजेशन, क्या कहेंगे इसको? Formed without fertilization, it is called parthenogenesis.
तो सर डे वन में ही मैंने आपको एक चीज 100% क्लियर कर दी थी कि सर जहाँ फर्टिलाइजेशन नहीं होगा आप उसको सेक्सुअल मत बोलना, मत बोलना, मत बोलना, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो देखिए यहाँ पे भी सीड बना, सब हुआ, लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं था तो सेक्सुअल नहीं बोले, क्या बोले? एसेक्सुअल। तो तीन चीजें बिना फर्टिलाइजेशन वाली होती हैं, seed without fertilization apomixis, fruit without fertilization parthenocarpy, और जायगोट या एम्ब्रियो या ऑर्गेनिज्म, तीन शब्द आ सकते हैं। ये अगर बिना फर्टिलाइजेशन के जिसको बोलते हैं पार्थिनोजेनेसिस। क्वेश्चन पूछा जा सकता है एपोमिक्सिस कहां कहां मिलेगा? एस्ट्रेसी एंड ग्रासेस। सर जो एस्ट्रेसी फैमिली है उसका एक एग्जांपल आता है सनफ्लावर। तो एस्ट्रेसी फैमिली को हम लोग बोलते हैं सनफ्लावर फैमिली, ठीक है ना। इसके बाद अभी आपने एम्ब्रायो सैक में एक एग देखा था। जनरली ओव्यूल के अंदर एक एम्ब्रायो सैक, एक एग और एक जायगोट या एक एम्ब्रियो बनेगा। कभी-कभी आपका एग में जो न्यूसेलस की सेल अंदर वाली बाहर, जो एम्ब्रायो सैक के बगल में न्यूसेलस की सेल होती हैं, वो एम्ब्रायो सैक के अंदर घुस जाती है। न्यूसेलस डिप्लॉयड होता है। एम्ब्रायो सैक में एग जब फर्टिलाइज करता है तभी डिप्लॉयड जायगोट बनाता है और वो आगे चल के एम्ब्रियो बना ले, एम्ब्रियो बना लेता है। लेकिन जो एम्ब्रायो सैक के अंदर न्यूसेलस की सेल अंदर आ गई हैं वो भी तो डिप्लॉयड है, वो भी एम्ब्रियो बना सकती हैं। तो कहते हैं कभी-कभी एक सीड के अंदर एक से ज्यादा एम्ब्रियो पाए जाते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं पॉली एम्ब्रियोनी। याद रखिएगा पॉली एम्ब्रियोनी के केस में एक एम्ब्रियो ऐसा होगा जो एग और मेल गैमीट के फर्टिलाइजेशन से बना है, बाकी सारे एम्ब्रियो न्यूसेलस एम्ब्रियो सैक के अंदर आ गई है। चूंकि न्यूसेलस डिप्लॉयड है तो वो वाले एम्ब्रियो कैसे हो जाएंगे? बिना फर्टिलाइजेशन वाले, ठीक है। पॉली एम्ब्रियोनी में in some species the diploid egg cell is formed without reduction division, यानी ये कहां से बने होंगे? न्यूसेलस के सेल किसमें आ गई होंगी? आपके एम्ब्रायो सैक के अंदर, and develop into embryo without fertilization. तो याद रखिएगा पॉली एम्ब्रियोनी के केस में, जैसे मान लीजिए आपको मैं दिखाऊं कि ये आपका ओव्यूल का क्या रहा, इंटेगुमेंट, ये फ्यूनिकल चलाजा, और ये रहा आपका एम्ब्रायो सैक का एंटीपोडल, ये एग अपरेटस, पोलर न्यूक्लियाई, आसपास क्या रही? न्यूसेलस, ये न्यूसेलस की सेल थी।
न्यूसेलस की सेल कैसी होती है? डिप्लॉयड। तो कभी-कभी ये न्यूसेलस की सेल इस एम्ब्रायो सैक के अंदर चली आती हैं। तो जो न्यूसेलस की सेल एम्ब्रायो सैक के अंदर आई हैं ये टू एन होंगी, ये आगे चल के बिना फर्टिलाइज करके ही एम्ब्रियो बना लेंगी। लेकिन जो एग था वो मेल गैमेट से फर्टिलाइज करके बनाएगा। तो सीड के अंदर ओव्यूल बदल गया सीड में, तो अंदर कितने एम्ब्रियो मिले? एक से ज्यादा। इसको बोला गया पॉली एम्ब्रियोनी। पॉली एम्ब्रियोनिक केस में याद रखिएगा सारे एम्ब्रियो बिना फर्टिलाइजेशन वाले नहीं होते। एक एम्ब्रियो एग और मेल गैमेट के फर्टिलाइजेशन से बना है और बाकी सारे कैसे होते हैं? बिना फर्टिलाइजेशन वाले। यही ओव्यूल सीड में बदलेगा। अब देखिए सीड के अंदर अगर आपको एम्ब्रियो देखना तो कैसे देखोगे? इंटेगुमेंट हटा दो, अंदर क्या सारा दिखना चाहिए था? सीड। तो जैसे मैंगो का आज आप आम खाते होगे, इस समय आम का सीजन भी है, जरा जाइए आम का सीड तोड़ के देखिए, आपको जैसे आम का सीड कोट हटाओगे, सीड कोट कैसे हटाओगे मैं बता दे रहा हूं। बाहरी लेयर एपिकार्प होगा, गूदा क्या होगा? मीजोकार्प। जो जाली है वो इंडोकार्प है। जाली हटाने के बाद आपके हाथ में आएगा सीड। सीड के ऊपर एक काली कलर की परत होगी, उसको भी हटा देना। जब वो सब हटा दोगे तो आपके अंदर हाथ में आएगा सफेद कलर का एक स्ट्रक्चर, वो सब एम्ब्रियो हैं। वो जो आएंगे देखना उसमें एक टुकड़ा दो तीन टुकड़े होंगे, हर टुकड़ा एक एम्ब्रियो है और उसके दो दो कॉटिलिडन होंगे। ठीक है, तो आज जाइए मैंगो तोड़िए देखिए मिलेगा आपको। नींबू, नींबू भी सबके घर में होगा, नींबू लीजिए, नींबू का जो सीड है उसके ऊपर जो व्हाइट कलर की लेयर होती है, सीड कोट होती है, उसको हटाइए। जैसे सीड कोट आपने हटा दिया, अंदर हरा हरा स्ट्रक्चर होता है, वो होता है एम्ब्रियो, और कई सारे टुकड़े आपके हाथ में आएंगे, हर टुकड़ा एक एम्ब्रियो है। तो याद रखना पॉली एम्ब्रियोनी कहां देखने को मिलती है? Mango and citrus. तो एक फार्मूला लिख लीजिए, एम पोसी, एम से मैंगो, पीओ से पॉली एम्ब्रियोनी और एस आई सी आई से सिट्रस। तो क्या हो गया भाई साहब? एम पोसी। अच्छा वही कह रहा है टेक आउट। अच्छा सिट्रस मतलब ये मत सोच लीजिएगा कि सिट्रस, सिट्रस मतलब होता है खट्टे फल वाला, यानी ऑरेंज हो गया, लेमन हो गया, मौसमी हो गया, सब कैसे होंगे सिट्रस फ्रूट में, ठीक है ना, ये भी याद रख लीजिएगा। अच्छा एपोमिक्सिस का फायदा क्या हो सकता था? एपोमिक्सिस का फायदा देखिए, आपको पता है, अब मैंने बोला ना कि पहले हम लोग क्या करते थे, जो गेहूं बोया गया कुछ बड़े-बड़े वाले दाने वाले गेहूं बचा के रख लेते, अगले साल फिर बोते थे, बाकी खा लेते थे।
फिर उसके बाद कई सारे कंपनियां आई प्लांट ब्रीडिंग की, कहीं की लीजिए ये हमारा गेहूं बोइए, आप इसको बोएंगे तो आपकी पैदावार ज़्यादा होगी। आपका अगर एक बीघे ज़मीन में या आपका जो भी ज़मीन है उसमें अगर आपका इस समय दस क्विंटल गेहूं हो रहा है तो हमारा बोइए आपका बीस तीस क्विंटल हो जाएगा, डबल ट्रिपल कर दिया। तो लोगों ने क्या बोना स्टार्ट कर दिया, जो कंपनियों ने सीड दिया जिसका नाम था हाइब्रिड सीड। हाइब्रिड नाम इसलिए बोला गया क्योंकि उसमें दो चीजों के कैरेक्टर मिलाए गए, मतलब दो अलग अलग प्लांट के कैरेक्टर थे, उसको मिला के एक नया प्लांट बना दिया गया, सीड बना दिया गया। अच्छा, अगर ये जो हाइब्रिड सीड था उसको जब आपने बोया तो उसने जब सीड बनाया तो कौन से रिप्रोडक्शन से बनाया, सेक्सुअल से, और सेक्सुअल में वेरिएशन होता है। तो ऐसा माना जाता है कि अगर हाइब्रिड सीड को आप बोइए और जब उससे सीड बनेगा, हाइब्रिड सीड से बना हुआ प्लांट में जब सीड बनेगा, उस सीड को आप दूसरे साल खुद नहीं बो सकते। अगर आप बोओगे तो उसकी पैदावार ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि हाइब्रिड सीड में जो अलग-अलग पौधे के कैरेक्टर मिले थे वो sexual reproduction के कारण वेरिएबल हो गए, बदल गए, सेपरेट हो गए। लेकिन अगर सोचिए हाइब्रिड सीड एपोमिक्सिस के जरिए बनाया जाए, यानी हाइब्रिड सीड कैसा हो, एपोमिक्टिक हो, यानी हाइब्रिड पौधा आपने बोया, हाइब्रिड सीड आपने बोया, उससे जो पौधा निकला उसके अंदर जब सीड बने एपोमिक्सिस से बने, बिना फर्टिलाइजेशन से बने, तो मजा ही मजा, क्योंकि बिना फर्टिलाइजेशन का बन रहा है तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहलाएगा, और एसेक्सुअल में कोई वेरिएशन नहीं होगा, हाइब्रिड कैरेक्टर सेपरेट नहीं होंगे। तो आपको बार बार जाके हाइब्रिड सीड खरीदना नहीं पड़ेगा, महंगा मिलता है, आप भी जानते हैं। कभी-कभी किसानों को हाइब्रिड सीड खरीदने के लिए लोन लेना पड़ता है, तो हम लोग की कम खेती है लेकिन जिनके ज़्यादा खेती है उसके लिए बहुत पैसा लगता है, आप जानते हैं। तो कहते हैं हाइब्रिड सीड का फायदा, एपोमिक्सिस का फायदा हाइब्रिड सीड बनाने में किया जा सकता है, सेपरेट नहीं होंगे कैरेक्टर। हाइब्रिड मतलब समझिए, जैसे मुझे एक पौधा बनाना है, सीड बनाना है जिसके अंदर प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा हो और बीमारी से रेजिस्टेंस हो। इसके लिए मैंने एक पौधा जंगली देखा जिसके अंदर बीमारी से रेजिस्टेंस था लेकिन प्रोडक्टिविटी कम थी। एक मैंने नेचुरल पौधा देखा आपका फसल वाला, जिसकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा थी लेकिन उसको बीमारी लग जाती थी। तो हाइब्रिड वालों ने बस यही किया, जिस पौधे की प्रोडक्टिविटी ज्यादा थी बीमारी लगती थी, और जिस पौधे की प्रोडक्टिविटी कम थी लेकिन बीमारी नहीं लगती थी, दोनों को मिला के एक ऐसा पौधा बनाया जिसकी प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा होगी और बीमारी भी नहीं लगेगी। तो दोनों पौधे के कैरेक्टर को रख लिया, इसी को बोलते हैं हाइब्रिड संकरण मिलाना।
ठीक है ना। तो हाइब्रिड सीड का अगर एपोमिक्सिस में कन्वर्ट कर दिया जाए तो हर साल खरीदने की जरूरत नहीं होगी। Thank you so much. यहाँ पे आके आपका चैप्टर कंप्लीट होता है, क्योंकि हाइब्रिड सीड बहुत कॉस्टली होते हैं, उसको आप हर साल खरीदोगे तो महंगा पड़ेगा। एपोमिक्सिस के जरिए हो जाएगा तो बिना फर्टिलाइजेशन का होगा, फर्टिलाइजेशन का होता तो सेपरेशन हो जाता, वेरिएशन आता। तो उम्मीद करते हैं सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। चैप्टर यहाँ पे आके आपका पहला खत्म होता है। आपने इतना साथ दिया, थैंक यू सो मच। उम्मीद करते हैं आगे भी साथ देंगे। और कल इसका आपका पीवाईक्यू सेशन होगा, ऐसा नहीं है कि आपको छोड़ देंगे ये चैप्टर का। अब इस चैप्टर के क्वेश्चन आप करिए, कल आजमाइए कि आपके अंदर कितने क्वेश्चन हो रहे हैं, फिर अगला चैप्टर आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बाय बाय, टेक केयर। आकाश सात बजे मिलना बेटा।